साल 1892 जब भारत ब्रिटिश रूल के अंदर आया करता था, इसी समय कुछ ब्रिटेन के बिजनेसमैन ने कलकत्ता में करीब तीन सौ रुपए लगा के एक छोटे से कमरे में बिस्किट बनाने की शुरुआत किया। और इस कंपनी को आज हम Britannia के नाम से जानते हैं, जो कि भारत की चौथी सबसे बड़ी FMCG कंपनी है। इसका मार्केट कैपिटलाइजेशन करीब तेरह बिलियन डॉलर है। पिछले 131 सालों में Britannia के कई सारे ओनर्स बदले, लेकिन साल 1993 में इसे वाडिया ग्रुप ने एक्वायर कर लिया और उसके बाद कंपनी एक्सेप्शनली वेल परफॉर्म करी है India में। अगर हम पिछले 10 सालों के अंदर देखें तो कंपनी का मार्केट शेयर लगातार बढ़ा है और इनके जो शेयर के प्राइस है वो पिछले पांच सालों में डबल हो चुके हैं। और अभी हाल ही में आए Britannia के क्वार्टरली रिजल्ट में इनका रेवेन्यू करीब 17% से ज्यादा बढ़ा है। लेकिन एक चीज में है जिसमें कंपनी लगातार फेल होती जा रही है पिछले 25 सालों में। Britannia डेयरी इंडस्ट्री में India में कुछ बड़ा करना चाहती है, जिसमें वो लगातार असफल रहती जा रही है। Britannia के डेयरी में कई सारे प्रोडक्ट्स हैं, जैसे कि butter, cheese, curd, dairy whitener, इसके साथ ही मिल्क। एक्सपर्ट्स का कहना है कि India के पैक्ड dairy market में इस समय बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटीज अवेलेबल है, लेकिन पिछले 25 सालों से इसमें काम करने वाली Britannia को अभी तक इसमें कुछ बड़ा प्रॉफिट नहीं हुआ है। अगर हम Britannia का लास्ट ईयर का रेवेन्यू देखें तो इनका टोटल रेवेन्यू करीब 1.3 बिलियन डॉलर था, लेकिन उसमें जो dairy products इन्होंने सेल किए वो सिर्फ 60 मिलियन डॉलर के। इस वीडियो में आज हम बात करने की कोशिश करेंगे किस तरीके से Britannia India के डेयरी इंडस्ट्री में परफॉर्म करने की कोशिश कर रही है और क्यों Britannia फेल होती जा रही है India के डेयरी इंडस्ट्री में। तो दोस्तों आइए इस वीडियो को शुरू करते हैं। आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप ऐसे Business case studies के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर सकते हैं। हेलो दोस्तों, मेरा नाम है दीपक, आप देख रहे हैं digitalodd। तो India में डेयरी इंडस्ट्री में Britannia ने कई सारे अपने एफर्ट्स लगा लिए डेयरी इंडस्ट्री को किसी तरीके से क्रैक करने में, लेकिन अभी तक इसमें वो कुछ बड़ा डेंट नहीं पहुंचा पाए हैं। लेकिन फिर भी Britannia के आगे के फ्यूचर के बड़े प्लान्स हैं डेयरी इंडस्ट्री को देखते हुए। इनके पिछले एमडी वरुण बेरी का कहना है कि हम अगले पांच सालों के अंदर Britannia का डेयरी का जो रेवेन्यू है वो 2000 करोड़ रुपए पहुंचाना चाहते हैं, जिसके लिए कंपनी कई सारे काम भी करती जा रही है। अपने डेयरी की प्रोडक्शन को बढ़ाने के लिए अभी Britannia ने महाराष्ट्र के रंजन गांव में एक नई फैक्ट्री लगाई है, जिसमें ये और सारे प्रोसेस चीज बनाने की कोशिश करेंगे। अगर हम इनका प्रोसेस चीज में मार्केट देखें तो Britannia का टोटल जितना डेयरी का सेल्स है उसका करीब 49% इनका सिर्फ चीज सेल करके आता है। और अपने सेल्स को बूस्ट करने के लिए Britannia ने अपना जो डेयरी का सब्सिडरी है उसमें अपना करीब 49% स्टेक बेल एसए को बेच दिया। बेल एसए एक फ्रेंच कंपनी है जो कि डेयरी इंडस्ट्री में ही काम किया करती है। इन्होंने द लाफिंग काउ, बॉर्सिन, कीरी जैसे कई सारे बड़े ब्रांडेड प्रोडक्ट्स बनाए हैं। इसके साथ ही इन्होंने 30 से ज्यादा लोकल ब्रांडेड प्रोडक्ट्स भी बनाए हैं 130 कंट्रीज में। तो बेल एसए को ग्लोबली डेयरी इंडस्ट्री की काफी ज्यादा समझ है और उनके साथ पार्टनरशिप करके Britannia भी सोच रही है कि वो India के मार्केट में किसी तरह डीपली पेनिट्रेट कर सके। इसके साथ ही अगर हम Britannia की स्ट्रेटेजी समझने की कोशिश करें तो उन्होंने रीजन वाइज अपनी स्ट्रेटेजी बनाई हुई है। जैसे कि वेस्टर्न India में लोगों को फ्रेश पनीर और कॉटेज चीज काफी ज्यादा पसंद है, तो वो सबसे ज्यादा Britannia के आप वहीं पे सेल होते हुए फ्रेश पनीर देखेंगे। इसके साथ ही Britannia का टारगेट है कि साल 2023 के एंड तक वो पर डे करीब 1.5 लाख लीटर मिल्क का प्रोडक्शन करेंगे। अगर हम इसे अमूल से कंपेयर करें तो उसके सामने ये कुछ भी नहीं है, क्योंकि अमूल पर डे का करीब 26 मिलियन लीटर मिल्क प्रोडक्शन किया करती है। लेकिन Britannia के केस में जो 1.5 लाख लीटर प्रोडक्शन होगा ये इनके आज के प्रोडक्शन का करीब डबल अमाउंट होने वाला है। तो अब यहां पे हम पॉइंट वाइज समझने की कोशिश करेंगे कि क्यों Britannia इस मार्केट में फेल होती जा रही है।
India के डेयरी इंडस्ट्री में Britannia के सामने कई बड़े चैलेंजेस हैं। अगर हम देखने की कोशिश करें तो भारत दुनिया का सबसे बड़ा मिल्क का प्रोड्यूसर है। इसके साथ ही भारत सबसे बड़ा कंज्यूमर भी मिल्क का ही है। भारत में ही लोग मिल्क बहुत ज्यादा पिया करते हैं और ये मार्केट जितना बड़ा है उतना ही ज्यादा मुश्किल है, स्पेशली नए प्लेयर्स के लिए। अगर हम India के फ्रेश मिल्क का मार्केट देखने की कोशिश करें तो करीब 35% मार्केट अमूल कंट्रोल किया करता है। इसके साथ ही देखें तो 50% चीज इंडस्ट्री अमूल के ही कंट्रोल में है। इसके साथ ही करीब 80% बटर का मार्केट भी अमूल ही कंट्रोल किया करता है। और अमूल के अलावा कई ऐसे रीजनल प्लेयर्स भी हैं जो कि बड़ा कंपटीशन देते हैं किसी भी नई कंपनी को, जैसे कि उड़ीसा का स्टेट यूनियन ओमफेड नाम की कंपनी है, कर्नाटका का बड़ा ब्रांड है नंदिनी, केरला का बड़ा ब्रांड है मिल्मा। ये रीजनल लोकल ब्रांड्स हैं जिन्होंने अपने आप को अपने एरिया में स्टैब्लिश करके रखा है, अपना ट्रस्ट बना के रखा है। इसके साथ ही देखें तो कुछ और प्राइवेट प्लेयर है जैसे कि पार्ले हो गया, इसके साथ ही मदर डेयरी, सुधा जैसे ब्रांड्स हैं, ये भी बड़ा कंपटीशन किसी भी नए प्लेयर को दिया करते हैं। और यहाँ पे कंप्यूटर्स के अलावा कुछ और भी बड़े चैलेंजेस हैं इन डेयरी इंडस्ट्री में। अगर हम देखने की कोशिश करें तो अगर आपको एक मिल्क इंडस्ट्री India में सेटअप करनी है तो सबसे पहले India के आपको हजारों मिल्क के फार्मर से बात करना होगा कि आप कलेक्शन सेंटर पे लाके अपना मिल्क दे जाइए, और फिर कलेक्शन सेंटर से मिल्क उठ के फैक्ट्री में जाएगा प्रोसेस होने के लिए। और यहाँ पे सबसे बड़ी बात होती है कि इसको मिनिमम से मिनिमम टाइम में इस पूरे प्रोसेस को करना होगा, क्योंकि अगर मिल्क ज्यादा देर तक ह्यूमिड इन्वायरमेंट में रहेगा तो मिल्क खराब हो जाएगा। ये एक बड़ा चैलेंज बनता है किसी भी कंपनी के लिए। अगर हम यहाँ पे देखें तो India में कई ऐसे बड़े प्लेयर्स आए जिन्होंने मिल्क के मार्केट में अपना हाथ डालने की कोशिश की, लेकिन वो बुरी तरीके से फेल हो गए। जैसे कि हम एक फ्रेंच कंपनी की बात करें तो डैनोन, नेस्ले और लैक्टिलिस के बाद डैनोन दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी मिल्क सेलिंग कंपनी है। 2011 में डैनोन India के मार्केट में एंटर करती है डेयरी इंडस्ट्री में अपने आप को सेटअप करने के लिए। अगले सात सालों में ही कंपनी India के मार्केट को छोड़ देती है। इसका सबसे बड़ा रीजन है क्योंकि वो India का सप्लाई चेन ही नहीं स्टैब्लिश कर पाए थे। दूसरा सबसे बड़ा रीजन था इनका प्रोडक्ट इंडियन मार्केट में फिट नहीं हो रहा था। खैर, इस पे हम एक डिटेल case study किसी और वीडियो में बात करेंगे कि क्यों डैनोन India में नहीं चल पाई। लेकिन 2018 में डैनोन की सेल्स करीब 28 बिलियन डॉलर थी और वही साल था वो India को छोड़ के वापस मार्केट से बाहर चले गए थे। अब यहाँ पे सबसे बड़ा सवाल उठता है कि इतने सारे चैलेंजेस हैं इस डेयरी इंडस्ट्री में, तो फिर भी Britannia पिछले 25 सालों से क्यों मिल्क के मार्केट में और डेयरी के इंडस्ट्री में आने की कोशिश कर रही है? तो इसके तीन बेसिकली रीजंस हैं। Britannia अभी तक भारत में एक बिस्किट की कंपनी है, लेकिन उन्होंने अपना एक जो मार्केट शेयर है वो अचीव कर लिया और अब वो India के एक फूड कंपनी बनना चाहते हैं, क्योंकि India का जो पैकेज फूड मार्केट है वो काफी तेजी से बढ़ता जा रहा है। इस, इसके बारे में हमने डाबर के वीडियो में भी बात किया था। डाबर भी एक FMCG कंपनी है और ये सारी कंपनियां ट्राई कर रही हैं कि अपने आप को फूड के मार्केट में स्टैब्लिश करें। डाबर भी अपने आप को पूरी तरीके से एक बड़ी FMCG जाइंट बनाना चाहती है, जिसमें वो अलग-अलग सेक्टर्स में एंटर कर रही है। जैसे कि डाबर ने बादशाह मसाले को एक्वायर किया और वो मसाले के मार्केट में एंटर किए। उसी तरह से Britannia अब और अलग-अलग फूड सेक्टर्स में एंटर करने की कोशिश कर रही है। इसके पीछे जो सबसे बड़ा लॉजिक है कि साल 2020 में India का जो FMCG सेक्टर था वो सिर्फ 110 बिलियन डॉलर का था, लेकिन 2025 तक ये 220 बिलियन डॉलर का होने वाला है। मतलब ये जस्ट डबल हो रहा है India का FMCG मार्केट। मतलब जितने भी ऑर्गेनाइज्ड प्लेयर थे ना India में, जो भी चीजें खुली बिकती थी, अब वो सब पैकेट फॉर्म में मॉल्स में लोग खरीदना शुरू कर चुके हैं। इसीलिए FMCG काफी तेजी से बढ़ रही है और डाबर हो गया, Britannia हो गया, ये सब कंपनियों को इसका बहुत अच्छे से अंदाजा है, इसीलिए हर कंपनी एफर्ट करने की कोशिश कर रही है इसमें। यहाँ पे दूसरा बड़ा रीजन है रिलायंस भी FMCG मार्केट में एंटर कर चुकी है। रिलायंस अपने रिलायंस कंज्यूमर प्रोडक्ट लिमिटेड के थ्रू FMCG के प्रोडक्ट्स बनाने की कोशिश कर रही है और आने वाले टाइम में रिलायंस के पास काफी डीप पॉकेट्स हैं, तो वो इस मार्केट में अब इन्वेस्ट करने वाले हैं। और अभी हाल ही में उन्होंने एक श्रीलंकन कंपनी से जो बिस्किट बनाती थी उसके साथ भी टाई अप किया है, जिसके बाद अब रिलायंस India में biscuits भी प्रोड्यूस करेगी। तो यहाँ पे रिलायंस के सबसे बड़े दो कंपटीटर बनेंगे, एक Britannia और दूसरा पार्ले बिस्किट के मार्केट में। तो यहाँ पे Britannia को पता है कि रिलायंस इतनी बड़ी कंपनी है, अगर वो मार्केट में एंटर करते हैं तो कुछ परसेंट Britannia का मार्केट शेयर बिस्किट का चला जाएगा, और अगर अब उनको मार्केट में आगे ग्रो करना है तो उनको और सारे फूड के सेगमेंट में एंटर करना पड़ेगा, जिस वजह से वो Dairy मार्केट में कई सारे एफर्ट दिखाते जा रहे हैं। और इसी के साथ जुड़ा हुआ तीसरा बड़ा रीजन ये भी है कि Britannia अब सैचुरेशन पे पहुंच चुकी है India के बिस्किट मार्केट में। Britannia का करीब 33% से ज्यादा मार्केट शेयर है India के बिस्किट मार्केट में, तो अब Britannia इससे ज्यादा ग्रो नहीं कर सकती है। अब अगर Britannia को और ज्यादा इन्वेस्टमेंट चाहिए और ज्यादा Britannia को अगर पैसे चाहिए मार्केट में अपने आगे बढ़ने के लिए, तो Britannia को और सारे फूड सेक्टर में अपने आप को ग्रो करना होगा, तभी बड़े बड़े इन्वेस्टर Britannia में और ज्यादा पैसे लगाएंगे इंडियन मार्केट में, क्योंकि इनका जो बिस्किट का मार्केट है वो सैचुरेशन लेवल पर पहुंच चुका है। तो Britannia को कई नए सेक्टर्स में एंटर करना होगा और आप आने वाले टाइम में देखेंगे Britannia India के बहुत सारे फूड सेक्टर्स में अगले पांच सालों के अंदर एस्टेब्लिश कर चुकी होगी, क्योंकि Britannia इसके लिए बहुत सारा एफर्ट डाल रही है। और Britannia की एक बड़ी पावर है, उनका सप्लाई चेन भी बहुत अच्छा है, India के गांव तक Britannia का प्रेजेंस है। तो जब वो पैक्ड फूड लेके आएंगे और India के और ज्यादा डीप पेनिट्रेट करने की कोशिश करेंगे तो वो जरूर India में एक अच्छा खासा मार्केट शेयर हासिल करेंगे। यही काम डाबर भी कर रही है। तो अपनी डाबर की case study में Britannia की case study में हमें एक बड़ी सिमिलैरिटी दिखती है। India को जो FMCG मार्केट है उसमें करीब 60% फूड आता है और जितनी भी FMCG की बड़ी जायंट कंपनीज है, चाहे डाबर हो गई, चाहे Britannia हो गई, चाहे पतंजलि हो गई, सब कोई अपने आप को फूड मार्केट में लाने की कोशिश कर रहा है, क्योंकि फूड सेक्टर आने वाले टाइम में ग्रो होता जा रहा है। तो अगर आप भी अपने आप को फूड सेक्टर में लेके आएंगे और अगर आप पैकेज फूड कुछ बनाना शुरू करते हैं तो आने वाले टाइम में आप भी एक बड़े ब्रांड बन सकते हैं। इन बड़े case studies से आप ये चीजें बहुत ईजिली समझिए। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करिएगा, इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लोगों को शेयर करिए ताकि लोग FMCG का मार्केट समझें और India में भी पैकेज फूड इंडस्ट्री आप लोग भी ग्रो कर सकिए।